hello दोस्तों, मैं हूं आपका अपना sansCARi sumit। कल मैंने CNG को लेकर एक वीडियो डाली थी कि जिसमें मेरी प्लानिंग है CNG लगवाने की और क्या-क्या चीज़ों का मैं ध्यान रखूंगा। ऑब्वियस सी बात है, लोगों के क्रॉस क्वेश्चन आने थे, लोगों के मन में जो डाउट है, और मैं चाहता भी था कि इस तरह के जो डाउट्स हैं उनके मन में वो पूछें, जिनको मैं सामने से क्लैरिफाई करूं और अपना पॉइंट ऑफ व्यू रखूं। और कहीं ना कहीं किसी ना किसी हद तक मैं जो क्वेश्चन आए हैं उनसे समझ पा रहा हूं कि काफ़ी ज़्यादा अभी मिसकंसेप्शन है और काफ़ी ज़्यादा लोग सेफ्टी को, हालांकि CNG लगाना लोग कहते हैं सेफ नहीं है, लेकिन आज मैं लगवा रहा हूँ क्योंकि आरटीओ से पास हो सकती है और आईएसओ आईएसआई हर तरह से अप्रूव्ड है। और रेट्रोफिटमेंट भी मैं जो आरटीओ की तरफ से, जो स्टेट ट्रांसपोर्ट अथॉरिटी है उसकी तरफ से जो सर्टिफाइड है उससे लगवा रहा हूँ। तो इस तरह की कोई सेफ्टी वाइज कोई वो नहीं होनी चाहिए। लेकिन अब मैं इतनी सेफ्टी की बात कर रहा हूँ और फिर आपको ही पॉइंट आउट कर रहा हूँ सेफ्टी को लेकर, वो क्यों? क्योंकि पहला जो पॉइंट है मेरा, जो पहला क्वेश्चन मैं लेने वाला हूँ यही है। लोग ये कह रहे हैं कि भाई आप जो पीछे की सीट्स हैं उनको हटाने की बात कर रहे हो, मतलब जो दो एक्स्ट्रा सीट्स हैं जो triber की यूएसपी होती थी उसको आप हटाने की बात कर रहे हो और आप उसमें सिलेंडर लगा दोगे, मतलब एज अ फाइव सीटर आप चलाओगे। हाँ बिल्कुल। अब इसका आंसर यह, सबसे बड़ा रीज़न क्या है, देखो हम जो फ़ायदा ले रहे हैं गाड़ी से, मतलब CNG लगा के अगर हमें माइलेज का फ़ायदा मिल रहा है, कहीं ना कहीं हमें कुछ हद तक कॉम्प्रोमाइज़ भी करने होंगे क्योंकि सेफ्टी सबसे ऊपर है, सेफ्टी का कंसर्न। अब आप देखिए, मैंने उस वीडियो में भी बताया था जो इसकी हाईएस्ट कैपेसिटी है लोड लेने की वो 600 केजी है। हमेशा ये नहीं है कि 600 केजी पर ही लेकर चलें हम गाड़ी, ऐसा नहीं है, कभी-कभी के लिए होती है, ये मैं तब भी बता चुका हूँ, अब भी बता रहा हूँ। अब अगर मैं इसमें सिलेंडर लगा लेता हूँ, पूरा मैंने बताया था 67-68 केजी का सिलेंडर, 10-12 किलो गैस, 10 किलो गैस करीब, तो 80 केजी वो हो गया। उसका क्लैंप और सब कुछ जो फ्रेम होता है, बाकी kit का अदर सामान, करीब 90 किलो के करीब पूरा वजन बैठ जाता है। अब ये लेने के बाद 7 लोगों का और लोड डाल दो, अब हट्टे कट्टे, अब मैं सबका वजन तो तोलूंगा नहीं भाई कि 600 से नीचे रहे, ऐसा तो होगा नहीं। अब वो 100 किलो का कर दो एक तरह। अब मेरी जो गाड़ी की लिमिट बची है वो है सिर्फ और सिर्फ 500 केजी। 500 केजी में 7 बंदे नहीं बैठ सकते, ये आप भी जानते हो। और अगर बैठ जाते हैं, मैं इस तरह से हिसाब लगाऊं, सबका 70 केजी एवरेज वेट लूं, तो भी भाई वो 600 केजी पे पहुंच जा रहा है, जो कि सेफ नहीं है, जो कि मेरे हिसाब से तो सेफ नहीं है। कभी-कभी के लिए होता है वो, लेकिन ये परमानेंट वाली चीज़ मैं कर दूँ ये बिल्कुल नहीं हो सकता। अब जब 5 बंदे रह जाएंगे तो आप समझ रहे हो 70 केजी 80 केजी अगर किसी का वेट है तो ठीक है, जो मेरा गाड़ी का वेट रहेगा वो पूरा का पूरा आप ये समझ लो, जो गाड़ी का वेट रहेगा वो 500 केजी के अराउंड रहेगा, जो कि 100 केजी कम है उसकी टोटल लिमिट से, जो कि बहुत हद तक सेफ है। तो इस तरह से सेफ्टी को कंसर्न रखते हुए मैं ये नहीं चाहता गाड़ी को ओवरलोड करूं। सिर्फ ये नहीं है कि हमें ज़्यादा जगह मिल जाएगी, काफ़ी सारी चीज़ें इफेक्ट होती हैं, जैसे कि ज़्यादा लोड रहेगा, हमारे जो सस्पेंशन है उस पर लोड रहेगा, ये आप जानते ही हैं, सस्पेंशन पिछला तो चला ही जाना है बहुत टाइम से पहले। उसके बाद ब्रेकिंग, ब्रेकिंग हमारी उस एफिशिएंसी के साथ नहीं लगेगी जो हम टॉप स्पीड पे हम जैसे चलते हैं। अगर मान लो 90 पे चलता हूँ तो मुझे मेरी जिम्मेदारी है 75-80 पर ही चलूँ, क्योंकि जो ब्रेकिंग डिस्टेंस है वो बढ़ जाएगा। जो ड्राइविंग डायनेमिक्स हैं, पीछे वजन रहेगा रियर हैंग पे, तो ड्राइविंग डायनेमिक्स गाड़ी जरा से बम्प पे, अगर 80-85 पे मैं चल रहा हूँ, जरा बम्प पे इस तरह से कूदेगी पीछे की तरफ से, और क्या काम होगा फिर आप जानते हैं, अगले जो व्हील्स है वो ग्रिप खो देते हैं, पूरी तरह से खो देते हैं और गाड़ी डिसबैलेंस हो, बहुत सारी चीज़ें होती हैं। तो इन चीज़ों को मैं बाईपास कभी नहीं कर सकता और मैं आपको भी मना करूंगा, अगर आप हंड्रेड के जी इसमें एड ऑन करवा रहे हैं और वो जब पीछे की सीट रह जाती है तो कहाँ सिलेंडर लगता है, रियर हैंग पे। दूसरा पॉइंट मेरा यही है कि रियर हैंग इतने वजन के लिए नहीं बना। बहुत लोगों ने मुझसे कहा कि सर अर्टिगा में भी यही सिस्टम है, तो बिल्कुल कंपनी ने उसमें जो रियर सस्पेंशन है उनको कंपैरेटिवली बहुत हार्ड किया है, उसमें ट्विक्स किए हैं जिसकी वजह से वो उस तरह का झूला जैसे बोलता है, मैं नॉर्मल लैंग्वेज में कह रहा हूँ, जो झूला जैसी झूलती है गाड़ी, वो चीज़ उसमें नहीं होती। और देखो अर्टिगा के बॉडी टू वेट रेशियो आप देखो, और दूसरी चीज़ उसकी पावर देखो। सबसे पहले पावर उसमें हमें जो पेट्रोल है उस पर 103 बी एच पी की हमें जो पावर है वो जनरेट करता है, ठीक हो गया, हंड्रेड बी एच पी से ऊपर है 103 बी एच पी। अब जब CNG पे आ जाते हैं तो 91 बी एच पी हमको प्रोड्यूस करके देती है, जो कि triber के जो नॉर्मल पेट्रोल इंजन में हमारा 71 72 बी एच पी दे रहा है, उससे भी 20 बी एच पी ऊपर है, ध्यान रखना आप। अब जब triber में लग जाएगी CNG kit तो दस बारह से पंद्रह करीब परसेंट नीचे ड्रॉप हो जाएगा। अब जो हमारी पावर आ जाएगी वो 58 59 बी एच पी के अराउंड, समवेयर 60 बी एच पी के अराउंड ये आ जाएगी, ठीक है। अब अराउंड 60 बी एच पी के साथ अगर हम इस गाड़ी को चलाते हैं तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि वैगन आर में भी जो हमारा आउटपुट है वो CNG लगने के बाद 58 बी एच पी रह जाता है, जो कंपनी बताती है। उसके साथ साथ बात करें हम सेलेरियो की या एस्प्रेसो की या फिर और जो मारुति की गाड़ियाँ, सब में एक हज़ार सीसी का इंजन आ रहा है और CNG लगने के बाद, kit लगने के बाद वो रह जाता है सिर्फ 58 बी एच पी। उसके अलावा हम Hyundai की बात करें तो Hyundai में भी आप देखो जो सेंटर वगैरह में आ रही है वो भी करीब सिक्सटी नाइन या सेवेंटी बी एच पी के करीब देता है। तो एज अ फाइव सीटर कोई दिक्कत नहीं है, आराम से चलती है गाड़ी, दुनिया चला रही है, सब चला रहे हैं। लेकिन अगर हम फाइव सीटर, क्या बॉडी टू वेट रेशियो आपने क्या छोड़ा, 58 या 60 बी एच पी इसमें पावर रह जाएगी, जो कि एविडेंट है, ये चीज़ समझ आ रही है, ऐसा नहीं है कि मुझे पता नहीं था कि भाई पावर ड्रॉप हो जाएगी, पावर ड्रॉप होगी। अब 60 बी एच पी पे आप सात लोगों का लोड, ये तो पूरी इंडस्ट्री से ही हटके हो गया ना। और किस वजह से आप कहोगे कि भाई हमें लालच था, हम कर सकते थे, हमारे में दिमाग था, हमने ये चीज़ करके दिखाई देखो। लेकिन एक्चुअल में अगर कोई कहता भी है ना कि सात बंदे बिठा के CNG पे कर रहा हूँ, भाई देखो बहुत अच्छी चल रही है यार, टेक्निकली साउंड तो हो जाओ, ये है भाई लॉज के ही अगेंस्ट है, फ़र्क पड़ेगा। हाँ वो अलग चीज़ है, आप उतने फ़र्क को, उतने डिफरेंस को आप ये कह दो कि नहीं हाँ मुझे इतना फ़र्क पता है और मैं इसको आ, सह सकता हूँ, बेयर कर सकता हूँ, हाँ ठीक है, वो अलग चीज़ है, लेकिन फ़र्क पड़ेगा, लेकिन वो करवाना नहीं चाहिए। चाहती अर्टिगा में यार कंपनी वही इंजन एक हज़ार सीसी का लगा के दे देते ना, क्या दिक्कत थी। और उसकी भी माइलेज जो अभी 26 कंपनी क्लेम करती है, 26 पर के जी, 26 किलोमीटर पर के जी, वो वैगनार की तरह ही हो जाती है 31 32।
क्या दिक्कत थी? लेकिन नहीं, जो चीज़ हमें जित पावर चाहिए, जिस काम के लिए गाड़ी बनी है वो हो, वही सही है। तो मेरे इस आंसर से लोगों को बहुत सारे आंसर मिल जाएंगे, क्योंकि कई लोग कह रहे थे भाई बाकी गाड़ियों में भी लगी आ रही है और अर्टिगा में भी लगी आ रही है, वो चल रही है। तो ऐसा कुछ नहीं है, आप पावर फिगर्स देखो, पावर टू वेट रेशियो बिल्कुल खत्म हो जाएगा। और एज अ फाइव सीटर चलाकर हम इसमें मिनिमम ऑल्ट्रेशन करवाएंगे, क्योंकि सेवन सीटर चलाने में हमें देखो रियर में स्पेस बनाना पड़ेगा सिलेंडर के लिए, है ना, सीट्स को थोड़ा सा आगे करना पड़ेगा, रियर रो जो है उसमें कॉम्प्रोमाइज़ क्या होगा, लेग रूम। ऑब्वियस सी बात है, जब हम करीब दो ढाई इंच पौने तीन इंच आगे बढ़ा रहे हैं उसे, तो लेग रूम जो है वो ऑब्वियस सी बात है कॉम्प्रोमाइज़ होगा। जो रियर इंक्लाइन है, पीछे का पॉस्चर जो होता है पीठ वाला लास्ट रो के लिए, वो भी कॉम्प्रोमाइज़ होगा, वो थोड़ा सा स्ट्रेट हो जाएगा। तो कंफर्ट तो बचा ही नहीं उस सीट में। और उसके बाद आप ये कहो कि भाई हमारे पास सीट है, ऐसे तो भाई कोई भी जो टेम्पू चलते हैं उनमें उनमें सीधा सीधा बिना बैक रेस्ट के फट्टे पर बैठ जाते हैं, बैठ तो वो भी जा रहा है, वो भी सीटर गिना जाता है कि इतने सीटर है, लेकिन वो बात नहीं होती, कार कार नहीं रहेगी, वो लास्ट रो बच्चों का खेल बन जाएगा। और जो हमारा ऑल्ट्रेशन है वो भी होगा। अब स्टेपनी के लिए ऑल्ट्रेशन है ना, चाहे वो बीच में घुसेड़ के छोटी सी जगह बना के तिरछा करके वो करो, जो भी है, रियर स्टेपनी के लिए ऑल्ट्रेशन होगा। उसके साथ साथ जो पीछे की सीट्स है उनके लिए ऑल्ट्रेशन होगा। और उसके बाद हमारे जो सिलेंडर लगना है और होल्स होने वो तो होने ही है, लेकिन as a five seater use करने में किसी तरह का कोई ऑल्ट्रेशन नहीं है, सिर्फ जो होल्स होंगे वही हैं। सीट्स पीछे की सीधा निकालो और सिलेंडर लगा लो। बहुत अच्छे सुकून के साथ, सुकून के साथ हम गाड़ी चलाएंगे। जैसे लोग इको स्पोर्ट चला रहे हैं, ब्रेजा चला रहे हैं, लोग दस बारह लाख रुपए खर्च करके एज अ फाइव सीटर, और अगर क्रेटा की बात कर दूँ तो भाई सोलह सत्रह लाख खर्च करके फाइव सीटर चला रहे हैं ना गाड़ी, है ना, तो वो कैसे, वो फाइव सीटर सोच के लेते हैं और वैसे ही करते हैं। हमने भले ही सेवन सीटर सोच के ली थी, लेकिन अगर मैं एक फ़ायदा ले रहा हूँ CNG के साथ, तो मुझे कहीं ना कहीं गाड़ी का ध्यान रखना पड़ेगा, सिर्फ अपना ध्यान ना रखूँ मैं, गाड़ी का भी ध्यान रखना पड़ेगा। एज अ फाइव सीटर चलाओ, टेंशन फ्री, किसी तरह की कोई दिक्कत नहीं है। हाँ, दिक्कत कहाँ आएगी? दिक्कत वहाँ आएगी जब आप वारंटी क्लेम करेंगे, बिल्कुल वारंटी हो जाएगी वॉइड। अब ये चीज़ मुझे भी पता है, मैंने एक्सटेंडेड वारंटी भी ली है, हाँ ठीक है, लेकिन जो कंडीशन उस समय थी वो अब नहीं है। आप जानते हैं इंसान कंडीशंस के अकॉर्डिंग ही चेंज होता है। थ्रेशोल्ड एक बना रखा था मैंने कि हाँ उस समय जब मैंने ली थी सेवेंटी टू सेवेंटी वन के अराउंड पेट्रोल था, धीरे धीरे थ्रेशोल्ड मैं एट्टी एट्टी टू तक मान रखा था कि हाँ वहाँ तक झेल लेंगे, लेकिन अब नाइन्टी आ गया है, अब इससे ऊपर आगे महंगा ही होगा जहाँ तक उम्मीद है, और अगर इतना भी है तो ये बहुत ज़्यादा है। तो कोई बात नहीं, कोई दिक्कत नहीं है, वारंटी वो भी देख लेंगे हम। ये चीज़ मान के चल रहा हूँ, जैसे लोग मान के चलते हैं ना कि हाँ छः सौ के जी पार हो गया, चलो कोई बात नहीं, जब नुकसान होगा, जब पीछे का सस्पेंशन बैठेंगे देख लेंगे, तो वही चीज़ हम भी देख लेंगे कि जो भी होता है। लेकिन पंद्रह हज़ार किलोमीटर मैं इस समय पंद्रह हाँ पंद्रह हज़ार किलोमीटर मैं इस समय चला चुका हूँ। जो भी चीज़ होनी थी होती वो अब तक मैं देख चुका हूँ, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। जो छुटपुट रेक्टिफिकेशन होते हैं वो चीज़ मैं दिखा चुका हूँ, करवा चुका हूँ, अब किसी तरह की कोई दिक्कत नहीं है जहाँ तक मैं मान के चल रहा हूँ। लेकिन आगे जो होता है भाई वो तो ऊपर वाले के हाथ में है। लेकिन असली चीज़ है, अगर मैं forty thousand forty two thousand के करीब मैं अगर इसमें kit इंस्टॉल करवाता हूँ तो अराउंड मैं वो दस हज़ार किलोमीटर, टेन थाउजेंड किलोमीटर चला के उसके पैसे रिकवर कर सकता हूँ। आप ये समझो। अब पूछेंगे कैसे, क्योंकि इस समय मुझे six rupees, six and half rupees per kilometre running cost पड़ रही है पेट्रोल से, जो कि मुझे अराउंड टू रुपीज़ रह जाएगी, two and half, two to two and half के बीच में, ठीक है, दो से ढाई रुपये रह जाएगी। तो चार रुपये का मुझे फ़ायदा हो रहा है। अब ना मेंटेनेंस में कोई ज़्यादा दिक्कत आएगी ना किसी चीज़ में। हाँ, जो मैं दस हज़ार रुपये करवाता वो मैं साढ़े आठ हज़ार किलोमीटर पर करवा लिया करूँगा सर्विस, कोई उसमें दिक्कत नहीं है, इतना तो वैसे पैसे बचा लेंगे। तो बहुत लोगों के जो क्वेश्चन थे इसमें शायद आंसर मिल रहे होंगे और मैं अपने माइंड से बिल्कुल क्लियर हूँ। अब उसके बाद एक और क्वेश्चन था वो मैं मिस कर गया था एक्चुअली। लोगों ने कहा फिर हम यही क्यों लेंगे अगर हमें फाइव सीटर की तरह यूज़ करनी है, हैं, हम इसकी kiger नहीं ले सकते क्योंकि सेम इंजन है, हम magnite नहीं ले सकते क्योंकि सेम इंजन है, नेचुरल एस्पिरेटेड की बात कर रहा हूँ, टर्बो तो छोड़ दूँ। तो बिल्कुल आप ले सकते हो, लेकिन आप ये देखो अगर आप magnite लेते हो या फिर kiger लेते हो तो आप उसके बूट की तरफ ध्यान दो, वो एज अ फाइव सीटर ही गाड़ी बनी है और जो बूट है एक में हमें करीब साढ़े तीन सौ लीटर के करीब मिल रहा है magnite में और दूसरे में चार सौ लीटर kiger में। तो वो सिलेंडर लगने के बाद आपको वो स्पेस नहीं मिल पाया क्योंकि इसमें करीब छः सौ लीटर का स्पेस है पीछे की सीट हटने के बाद। इसमें जब हमारा सिलेंडर लग जाएगा उसके बावजूद काफ़ी स्पेस बच जाएगा और दूसरी गाड़ी में वो स्पेस नहीं बचेगा। उसके बाद आती है जो प्राइसिंग है। अगर आप नेचुरली एस्पिरेटेड की प्राइसिंग ले लें, चाहे kiger या magnite दोनों, तो वो इसके आर एक्स एल से करीब तीस हज़ार पैंतीस हज़ार रुपये करीब ऊपर ही बैठ रहा है। तो वो तीस हज़ार पैंतीस हज़ार आपके installation में लग जाएंगे। तो तीस पैंतीस हज़ार रुपये की आप बचत ही कर रहे हो कहीं ना कहीं, अगर आपको वही माइंडसेट क्लियर है। और बाकी अगर आपको लेनी है दूसरी तो बिल्कुल ले सकते हो, सेम इंजन हर चीज़ सेम है, प्लेटफॉर्म सेम है, तो कोई दिक्कत वाली बात ही नहीं है, आप लेना चाहें वो ले सकते हैं। लेकिन जिस जिसके मन में ये था कि हाँ मैं पीछे की सीट्स हटा के बेवकूफ़ी कर लूँगा और सेवन सीटर का कोई वजूद ही नहीं रहेगा, औचित्य नहीं रहेगा, हाँ सेवन सीटर का कोई वजूद नहीं रहेगा, लेकिन सबसे ऊपर सेफ्टी है। अ, मैं ये नहीं चाहता कि मैं थोड़े से पैसे अ, सेव करने के चक्कर में, बचाने के चक्कर में सबसे बड़ा नुकसान कर लूँ, गाड़ी का नुकसान करूँ और अपना जो हाईवे पे हो सकता है चेंजेस जो होंगे गाड़ी में उससे और बाकी चीज़ों का वो करूँ, मैं उसको ऊपर नहीं रखता। ठीक, तो यही था इस वीडियो में, बहुत सारे आंसर मिलेंगे। अभी मैं जाके खुद जहाँ installation होता है वहाँ पर जाके बात करूँगा, दिखाऊंगा आप लोगों को भी क्या-क्या चीज़ें हैं वहाँ पर, कौन-कौन सी किट्स किस-किस तरह से, क्योंकि यहाँ पर मीजो का ही सर्टिफिकेशन है और वही ऑथराइज्ड है, उसमें भी दो तीन तरह की किट्स आती हैं, क्या-क्या है और क्या-क्या चीज़ें लगेंगी वो भी सब बात करवाऊंगा। और बहुत चीज़ें सोच रखी हैं, वो सब सीरीज़ मैंने आपको कल ही बताया था, वो आगे स्टार्ट हो गई है तो वही आगे होगी। अगर आप इंटरेस्टेड हैं इस चीज़ में और आप चाहते हैं कि मैं triber में किस तरह से CNG वर्क करेगी और क्या है, आप एक रोल मॉडल की तरह मान रहे हैं कि हाँ हम इनसे कुछ सीखेंगे या फिर इनकी गलती से हम सीखेंगे, हो सकता है मैं गलत भी आगे साबित हूँ, क्या पता ना सपोर्ट कर पाए, मुझे नहीं पता। और आप उस चीज़ का वेट कर रहे हैं तो प्लीज़ लाइक करना वीडियो को, subscribe ज़रूर कर लीजिए चैनल को, आगे इसी तरह की वीडियो आने वाली है, और share करना अपने दोस्तों के साथ। जय हिंद।